हेलो फ्रेंड्स, Social Science के अपने लास्ट वीडियो में हमने खिलाफत आंदोलन तक पढ़ लिया था। आज के वीडियो में आगे के जो आंदोलन है उनके बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि एग्ज़ाम आपके कभी भी हो सकते हैं, तो तैयारी करते रहें, बहुत अच्छे से तैयारी करें, ठीक है। देखिए अभी तो नहीं डेट है आसपास, लेकिन जब भी डेट आए उससे पहले अच्छे से तैयारी कर लेना, क्योंकि ये 4th semester है, ठीक है। अगर 4th semester में अगर आपकी बैक लग गई तो एक साल तक आप बैठे रह जाएंगे, ठीक है, और आपके जितने भी दोस्त हैं वो सब कुछ क्लियर करके आगे निकल जाएंगे। तो अच्छा यही रहेगा कि आप अच्छे से तैयारी करें, 4th semester की सीरियस होकर तैयारी करें, क्योंकि इसमें अगर बैक लगती है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती, ये वाली बैक जल्दी क्लियर नहीं होती, ठीक है, क्योंकि सेकंड में लगेगी, फर्स्ट में लगेगी तो आपको एक मौका मिल जाता है, ठीक है, लेकिन इसमें अगर बैक लग गई तो एक साल तक आपको बैठना पड़ जाएगा और फिर ये बैक जल्दी क्लियर नहीं होती, ठीक है। तो अच्छे से सीरियस होकर पढ़ाई करिए। तो आज की वीडियो में स्टार्ट करते हैं असहयोग आन्दोलन से। असहयोग आन्दोलन का संचालन स्वराज की मांग को लेकर किया गया। इसका उद्देश्य सरकार के साथ सहयोग ना करके कार्रवाई में बाधा उत्पन्न करना था। इसे गांधी जी ने रौलट एक्ट, जलियांवाला बाग कांड के उत्तर के रूप में 1 अगस्त 1920 को असहयोग आन्दोलन प्रारंभ किया। देखिए असहयोग आन्दोलन इसीलिए स्टार्ट किया गया था कि इनका एक काम था कि स्वराज की मांग को इन्होंने स्वीकार नहीं किया था अंग्रेजों ने। स्वराज की जो मांग है उसे स्वीकार कर लेते तो शायद ये असहयोग आन्दोलन की हमें ज़रूरत ना पड़ती। साथ ही साथ जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ, ठीक है, रौलट एक्ट जो आया, उसके विरोध में, उसके उत्तर के रूप में 1 अगस्त 1920 को क्या किया था, गांधी जी ने असहयोग आन्दोलन चलाया था। और इनका मेन जो मकसद था वो यही था कि कोई भी काम होगा सरकार का उसमें सहयोग नहीं करेंगे हम, ठीक है, कितना भी कोई काम कराने की कोशिश करें हमें सहयोग करना ही नहीं है, बल्कि हमें उल्टा बाधा पहुंचानी है उस कार्य में, ठीक है। तो इसीलिए इसका नाम असहयोग आन्दोलन पड़ा था। और ये स्टार्ट हुआ था 1 अगस्त 1920 को। और इसी दिन क्या हुआ था, जो बाल गंगाधर तिलक थे उनकी मृत्यु भी हो गई थी, ठीक है, उनकी मृत्यु हो गई थी, इसलिए भी इसे इसी दिन स्टार्ट किया गया 1 अगस्त 1920 को। इसमें ब्रिटिश उत्पादों के उपयोग को समाप्त करने, ब्रिटिश पदों से इस्तीफा देना, सरकारी नियमों, अदालतों पर रोक लगाने पर ध्यान केंद्रित किया गया था। यह आंदोलन अहिंसक था। गांधी जी ने कहा कि यदि यह आंदोलन सफल रहा तो भारत एक वर्ष के भीतर स्वतंत्रता प्राप्त कर सकता था, ठीक है। तो इसमें और क्या-क्या कार्य करने थे, देखिए बाधा तो उत्पन्न करनी थी उनके कार्यों में, ठीक है, उनका सहयोग नहीं करना था। साथ ही साथ जो ब्रिटिश उत्पाद हैं, ठीक है, जो ब्रिटेन से बन के आ रहे हैं, जो बाहर से बन के आ रहे हैं, उनके उपयोग को समाप्त करना, ठीक है, उनका यूज़ नहीं करना है, जो भी भारतीय वो उनका यूज़ ना करें, ना खरीदें उन्हें। दूसरा था कि जो भी भारतीय ब्रिटिश पदों पर हैं, मतलब उन्हें नौकरी वगैरह मिल चुकी है, तो वो उन पदों से इस्तीफा दे देंगे, ठीक है। जितने भी सरकारी नियम हैं, अदालत हैं, उन पर रोक लगाने पर ध्यान केंद्रित करेंगे। तो ये सारे कार्य इसमें करने थे, ठीक है। और ये आंदोलन कैसा था, अहिंसक था, मतलब इसमें लड़ाई वड़ाई नहीं करनी थी, बस हमें क्या करना, सहयोग नहीं करना है, ठीक है, विरोध करना है बैठे बैठे। तो ये था ये। गांधी जी ने ये भी कहा था कि अगर ये आंदोलन सफल रहता है तो भारत एक वर्ष के भीतर स्वतंत्रता प्राप्त कर लेगा। उसी चक्कर में कई लोगों ने असहयोग आंदोलन में भाग लिया था बढ़ चढ़कर।
अब असहयोग आंदोलन के और क्या कारण थे? तो पहला था कि प्रथम विश्व युद्ध, जिसमें चौहत्तर हजार भारतीय सैनिकों की जान गई, बदले में भारतीयों को कुछ नहीं दिया गया। ठीक है, तो आपको पता कि अंग्रेजों ने वादा किया था कि अगर प्रथम विश्व युद्ध में भारतीय साथ देते हैं तो उन्हें स्वराज की, अ, स्वराज प्रदान कर दिया जाएगा, उन्हें स्वतंत्रता प्रदान कर दी जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। प्रथम विश्व युद्ध में लगभग चौहत्तर हजार भारतीय सैनिक मारे गए थे, लेकिन भारतीयों को उसमें कुछ भी नहीं दिया गया। तो ये भी एक कारण था असहयोग आंदोलन का। दूसरा था किफ़ायती मुद्दे। प्रथम विश्व युद्ध के बाद कई आर्थिक मुद्दे थे, उत्पादों की जो कीमतें थी वो बढ़ चुकी थी। दूसरी तरफ जो किसान थे वो अपने कृषि उत्पादों के लिए आवश्यक मजदूरी उन्हें नहीं मिल रही थी। ठीक है, तो इसलिए भी हमें ये आंदोलन करना पड़ा था कि भारतीय जो उत्पाद हैं उनकी थोड़ी बिक्री स्टार्ट हो जाए, वहाँ की जो आर्थिक स्थिति खराब हो गई थी भारत की वो थोड़ी सुधर जाए। ठीक है, तो इसलिए भी हमने क्या किया था, असहयोग आंदोलन किया था ताकि हम ब्रिटिश उत्पादों का विरोध कर सकें। ठीक है, तीसरा था रॉलेट एक्ट। रॉलेट एक्ट के बारे में हमने पढ़ा, जिसे हम लोग काला कानून कहते थे, जिसमें बिना किसी अपील के, दलील के, ना वकील के हमें सीधा गिरफ्तार कर लिया जाता था सिर्फ शक होने पर, कि अगर आपके ऊपर शक होता है तो आपको क्या किया, जेल में डाल दिया जाएगा, आपके ऊपर मुकदमा चलाया जाएगा और आपको कोई भी सज़ा दी जा सकती है। तो रॉलेट एक्ट का भी विरोध किया गया था, इसलिए भी हमने असहयोग आंदोलन चलाया था। उसके बाद जो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ठीक है, उसके विरोध में भी हमने असहयोग आंदोलन चलाया, और खिलाफत आंदोलन जो था उसके विरोध में भी हमने क्या किया था, असहयोग आंदोलन चलाया था। तो ये रीजन थे कि क्यों हमने असहयोग आंदोलन चलाया। अब असहयोग आंदोलन का निलंबन क्यों हुआ, मतलब क्यों खत्म कर दिया गया, क्यों समाप्त कर दिया गया असहयोग आंदोलन, क्यों गांधी जी ने घोषणा कर दी कि अब असहयोग आंदोलन की समाप्ति है। ठीक है, तो पहला रीजन था चौरीचौरा कांड। तो इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। चौरीचौरा कांड जो हुआ था, जिसमें 22 जो पुलिसकर्मी थे उन्हें मार दिया गया था। ठीक है, पुलिस स्टेशन में आग लगा दी गई थी जिसमें वो मर गए थे। तो इसलिए गांधी जी ने क्या किया था, असहयोग आंदोलन को समाप्त कर दिया था। दूसरा था कि कुछ हिस्सों में आ-, आंदोलन हिंसक हो गया था। ठीक है, कुछ जगह ऐसी थी जहाँ पर जो आंदोलन था, ये और बात ये कही गई थी कि जो आंदोलन वो अहिंसक रहेगा, लेकिन कुछ जगह पे हुआ कि हिंसा वगैरह हो गई, इसके कारण भी इसे निलंबित कर दिया गया। तीसरा था कि गांधी जी ने सी आर दास, मोतीलाल नेहरू और रविन्द्रनाथ टैगोर जैसे नेताओं की आलोचना करते हुए कहा कि भारत अहिंसक आंदोलन के लिए तैयार नहीं था। ठीक है, तो गांधी जी ने क्या किया, जो सी आर दास थे, मोतीलाल नेहरू थे, रविन्द्रनाथ टैगोर थे, इन जैसे जो बड़े नेता थे इनकी आलोचना की और कहा कि भारत जो है वो अहिंसक आंदोलन के लिए तैयार नहीं था। ठीक है, तो मतलब सारी गलती इनकी थोप दी, तो फिर उन्होंने फिर अलग पार्टी बना ली सी आर दास ने। ठीक है, स्वराज पार्टी नाम से अलग पार्टी बना ली। तो इससे फिर थोड़ी आपस में अनबन हो गई। ये भी एक रीजन था कि असहयोग आंदोलन जो था वो निलंबित कर दिया गया। तो असहयोग आंदोलन के बारे में इतना ही है। अब हम बात करेंगे चौरीचौरा कांड की। जो चौरीचौरा कांड हुआ जिसके कारण असहयोग आंदोलन जो था वो निलंबित कर दिया गया। 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर जिले, यानी कि उत्तर प्रदेश का जिला है गोरखपुर, के चौरी चौरा नामक छोटे से गांव में एक दुर्घटना हुई।
इस गांव का नाम इतिहास के पन्ने में दर्ज करा दिया। मतलब उस घटना ने क्या किया, इस गांव का नाम इतिहास के पन्ने पर दर्ज करा दिया। पुलिस ने यहाँ स्वयंसेवक दलों के कुछ नेताओं को बुरी तरह पीटा, क्योंकि ये लोग क्या कर रहे थे कि शराब की बिक्री एवं खाद्यान्न के मूल्यों में वृद्धि का विरोध करने हेतु प्रदर्शनकारियों का नेतृत्व कर रहे थे। इसके परिणाम स्वरूप प्रदर्शनकारियों के एक जत्थे ने पुलिस पर हमला कर दिया। पुलिस ने गोली चलाई, जिससे प्रदर्शनकारी उत्तेजित हो गए तथा पुलिस पर आक्रमण कर दिया। सिपाही भागकर थाने में घुस गए तो भीड़ ने थाने में आग लगा दी। जो सिपाही भागकर बाहर आए उन्हें भी मार डाला। इस हिंसक घटना में 22 पुलिसकर्मी जो थे वो मारे गए। गांधी जी ने इसी घटना से दुखी होकर असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। ठीक है, तो पूरी घटना क्लियर हो गई आपको कि क्यों चौरीचौरा कांड हुआ था। ऐसा हुआ था कि 5 फरवरी 1922 को जो उत्तर प्रदेश का गोरखपुर जिला है, वहाँ पर एक स्थान है चौरी चौरा नामक, ठीक है, एक छोटा सा गांव है। यहाँ पर क्या हुआ कि कुछ लोग प्रदर्शन कर रहे थे। ठीक है, क्यों कर रहे थे? क्योंकि चीज़ों की जो कीमतें थी वो बढ़ चुकी थी, जो खाद्यान्न थे, खाने पीने की जो चीज़ें थी, जो शराब की बिक्री थी, इनके मूल्यों में बहुत ज़्यादा वृद्धि कर दी गई थी। तो इसके कारण प्रदर्शनकारी क्या कर रहे थे, प्रदर्शन कर रहे थे। तो इनका नेतृत्व करने के लिए कुछ नेता भी आ गए, ठीक है, जो स्वयंसेवक दलों के नेता थे वो भी आ गए। तो पुलिस ने क्या किया, इनको काफ़ी पीटा। ठीक है, जब इन्हें काफ़ी पीटा तो जो लोग लोग थे, प्रदर्शनकारी थे, वो भी बहुत बुरा मान गए। उन्होंने क्या किया, पुलिस पर हमला कर दिया। ठीक है, पुलिस ने गोली भी चला दी जिसमें एक दो लोगों को लग भी गई। ठीक है, तो इसके बाद जो प्रदर्शनकारी थे और ज़्यादा उत्तेजित हो गए, उन्होंने पुलिस पर बहुत ज़्यादा हमला किया। तो पुलिस वाले जो भागकर सिपाही क्या हुआ, पुलिस स्टेशन चले गए, थाने में छिप गए जाके। उन्होंने क्या किया, पुलिस स्टेशन में आग लगा दी। कुछ जो पुलिसकर्मी बाहर भागे उन्हें पकड़ के मार दिया। ठीक है, तो ये जो घटना हुई इसमें कम से कम 22 पुलिसकर्मी मारे गए थे। ठीक है, जब 22 पुलिसकर्मी मारे गए तो इसी घटना से दुखी हुए गांधी जी और उन्होंने क्या किया, असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया। ठीक है, तो ये थी चौरीचौरा कांड जो काफ़ी फेमस है, याद रख लेना, सिंपल है, आप इसके बारे में लिख सकते हैं अगर आता है एक नंबर में तो। चौरीचौरा कांड के बाद हमें पढ़ना है काकोरी ट्रेन एक्शन। देखिए, इसका नाम पहले काकोरी कांड था, ठीक है, काकोरी कांड के नाम से ये काफ़ी फेमस था, लेकिन योगी जी ने इसका नाम बदल दिया और इसका नाम रख दिया काकोरी ट्रेन एक्शन। ठीक है, क्योंकि कांड जब हम पढ़ते हैं तो ऐसा लगता है जैसे बहुत ज़्यादा गलत काम किया है। ठीक है, तो इसलिए इसका नाम बदल कर क्या रख दिया गया, काकोरी ट्रेन एक्शन। तो इसके बारे में जान लेते हैं क्या है। 9 अगस्त 1925 को क्रांतिकारियों ने उत्तर प्रदेश के काकोरी से गुजरने वाली एक ट्रेन में डकैती डाली थी। इस घटना का मकसद था कि लूट से इकट्ठा होने वाले पैसों से हथियार खरीदे जाएं तथा भारत पर कब्जा करने वाले अंग्रेजों के खिलाफ उनका इस्तेमाल किया जाए। अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने इसे डकैती का नाम दिया। इतिहास में इसे काकोरी कांड के नाम से जाना गया। इस घटना को अंजाम देने वालों में रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्लाह खां, राजेंद्र लाहिड़ी सहित 10 क्रांतिकारी शामिल थे। इस घटना में राज रामप्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्लाह खां, रोशन सिंह और राजेंद्र लाहिड़ी को फांसी की सजा सुनाई गई। इस डकैती में जर्मनी से बने 4 माउजर पिस्तौल काम में लिए गए थे। ठीक है, देखिए हुआ क्या था कि एक संगठन था एचआरए, जिसकी फुल फॉर्म है हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, ठीक है। तो एच आर ए एक संगठन था, तो इसी से जुड़े हुए जो क्रांतिकारी थे उन्होंने क्या किया कि उन्हें ट्रेन लूटनी थी, ठीक है। वो अंग्रेजों से भर के ट्रेन जा रही थी, तो उसमें इन्हें डकैती डालनी थी और उससे जो धन मिल रहा था उसे यूज किस में यूज़ करना था, अंग्रेजों को भगाने में, ठीक है, भारत से भगाने में। अब इनके पास रुपए तो था नहीं उस समय, ठीक है, कहाँ से आता है इतना रुपए, जो पिस्टल वगैरह थी वो भी विदेशों से मंगाई जाती थी, ठीक है, इंडिया में तो कोई बन नहीं रही थी, या बनती थी इंडिया में तो इतनी अच्छी नहीं थी क्वालिटी उनकी। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने सोचा ट्रेन को हम लूटेंगे, जो भी धन मिलेगा उससे हम क्या करेंगे, जो हथियार वगैरह वो खरीदेंगे, ताकि जो हमारा क्रांतिकारी जो संगठन है एच आर ए वो आगे बढ़े और अंग्रेजों को धीरे से भगा सके जो भारत है उससे। तो इसीलिए 9 अगस्त 1925 को क्रांतिकारियों ने क्या किया, उत्तर प्रदेश के काकोरी से गुजरने वाली एक ट्रेन में डकैती डाली, ठीक है। ये जो ट्रेन थी वो लखनऊ जा रही थी और लखनऊ से करीब कुछ किलोमीटर पहले ही इसे रोक लिया गया, ठीक है, रोक लिया गया और उसी जगह पर डकैती डाली गई थी। इसका मकसद क्या था कि लूट से इकट्ठा होने वाले पैसों से हथियार खरीदे जाएं तथा भारत पर कब्जा करने वाले अंग्रेजों के खिलाफ उनका इस्तेमाल किया जाए। अंग्रेजियों ने इसे डकैती का नाम दिया था, इतिहास में इसे काकोरी कांड के नाम से भी जाना गया, लेकिन बाद में इसका नाम क्या कर दिया गया, काकोरी ट्रेन एक्शन का नाम मतलब रख दिया गया इसका नाम, ठीक है। और इसमें कौन-कौन थे अंजाम देने वालों में, तो राम प्रसाद बिस्मिल सबसे फेमस थे, उसके बाद अशफाकुल्लाह खां और राजेंद्र लाहिड़ी, ये तीन सबसे ज़्यादा फेमस थे, और साथ ही साथ रोशन सिंह, ठीक है। वैसे टोटल 10 लोग थे जिसमें 4 लोगों को फांसी की सज़ा सुना दी गई थी। और इस डकैती में किसका यूज़ किया गया, तो जर्मनी में बने हुए 4 माउजर पिस्तल जो थे उनका यूज़ किया गया था, ठीक है। एच आर ए का नाम याद रखना कि ये लोग जो थे वो एच आर ए संगठन से थे, यानी कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन से ये लोग संबंधित थे जो क्रांतिकारी थे। काकोरी ट्रेन एक्शन के बाद हम बात करेंगे स्वराज पार्टी की। तो मैंने आपको बताया था कि स्वराज पार्टी जो थी वो सी आर दास ने और मोतीलाल नेहरू ने मिलकर बनाई थी, जब असहयोग आंदोलन गांधी जी ने वापस ले लिया था, ठीक है। तो 1921 ईस्वी में गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन वापस लिए जाने के कारण बहुत से नेता क्षुब्ध हो गए, मतलब गुस्सा हो गए, ठीक है, गांधी जी से। इसी कारण कुछ नेताओं ने मिलकर एक अलग दल का निर्माण किया जिसका नाम स्वराज दल रखा गया। इसी दल की स्थापना देशबंधु सी आर दास तथा मोतीलाल नेहरू ने की थी, ठीक है। इन तीनों लोगों ने मिलकर इसकी स्वराज पार्टी की स्थापना की थी। इस दल का प्रथम अधिवेशन इलाहाबाद में हुआ जिसमें इसका संविधान और कार्यक्रम निर्धारित हुआ। स्वराज पार्टी भारतीयों के लिए अधिक से अधिक कार्य किया, मतलब इस पार्टी ने बहुत ज़्यादा कार्य किया था भारतीयों के लिए, और इसने एक अपना नया संविधान भी बनाया था और कुछ कार्यक्रम भी निर्धारित किए और इसके अधिवेशन भी होते रहते थे। अब हम बात करेंगे साइमन कमीशन की, ठीक है। स्वराज पार्टी के बारे में ज़्यादा नहीं है, इतना ही है कि जब असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गांधी जी ने तो बहुत से नेता जो थे वो उनसे गुस्सा हो गए, ठीक है। और इस कारण उन्होंने क्या किया, एक अलग पार्टी का निर्माण किया, अलग दल का निर्माण किया जिसका नाम क्या रखा गया, स्वराज पार्टी। और किसने इसका निर्माण किया था, तो देशबंधु, सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने, ठीक है। सी आर दास की फुल फॉर्म है चितरंजन दास, ठीक है।
और इसका जो पहला अधिवेशन था वो इलाहाबाद में हुआ था, ठीक है। इसके बाद इसका संविधान और कार्यक्रम निर्धारित किए गए और इन्होंने भारतीयों के लिए बहुत कार्य किए थे स्वराज पार्टी ने। अब हम बात करेंगे साइमन कमीशन की। साइमन कमीशन की नियुक्ति British PM sir John Simon ने की थी, ठीक है। तो इसीलिए इसे साइमन कमीशन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। उस समय जो ब्रिटिश पीएम थे उनका नाम था सर जॉन साइमन और इन्होंने इसकी नियुक्ति की थी, इसलिए इसे साइमन कमीशन कहते हैं। इस कमीशन में सात सदस्य थे जो सभी ब्रिटेन की संसद के मनोनीत सदस्य थे। देखिए, सबसे ज़्यादा विरोध इसका इसी कारण हुआ था कि इसमें जितने भी सदस्य थे वो सारे अंग्रेज थे, एक भी भारतीय नहीं था। आपने भारतीयों के लिए कमीशन निर्धारित किया था तो उसमें कम से कम कुछ तो भारतीय हों जो अपनी बात रख सकें, आपने सारे अंग्रेज ही रख दिए, तो इस कारण साइमन कमीशन का सबसे ज़्यादा विरोध हुआ था। साइमन कमीशन की घोषणा 8 नवंबर 1927 ईस्वी को की गई। कमीशन को इस बात की जांच करनी थी कि भारत इस लायक है कि उसे संवैधानिक अधिकार दे दिए जाएं। इस कमीशन में किसी भी भारतीय को शामिल नहीं किया गया, जिस कारण इसका बहुत विरोध हुआ। ठीक है, आप भारतीयों के लिए बना रहे हैं कि भारत को संवैधानिक अधिकार देने चाहिए कि नहीं देने चाहिए। अब आप भारतीयों को ही नहीं रखेंगे उसमें, भारतीयों से ही नहीं पूछेंगे, तो फिर इसका मतलब क्या है? तो इसीलिए इसका विरोध किया गया था। 1919 ईस्वी के भारत सरकार अधिनियम में यह व्यवस्था की गई थी कि 10 वर्ष के बाद एक ऐसा आयोग नियुक्त किया जाएगा जो इस अधिनियम से हुई प्रगति की समीक्षा करेगा। कमीशन के भारत आगमन से पहले इसका विरोध प्रारंभ हो गया। पूरे देश में काले झंडे दिखाकर साइमन कमीशन गो बैक के नारे लगाए गए, ठीक है, यानी कि साइमन कमीशन वापस जाओ के नारे से इसका विरोध किया गया, ठीक है। तो ये साइमन कमीशन है, इसकी स्थापना किसने की थी? तो सर जॉन साइमन ने की थी, जो ब्रिटिश पीएम थे, इसलिए इसे साइमन कमीशन कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या बात थी कि इसमें सात सदस्य थे, वो सारे किसके थे? सारे अंग्रेज थे, सारे जितने भी ब्रिटिश जो संसद थी उसके सदस्य थे, ठीक है। ठीक है, तो ये जो कमीशन थी वो इसलिए बनाई गई कि भारत को संवैधानिक अधिकार दे देने चाहिए कि नहीं देने चाहिए, ठीक है, इसलिए ये कमीशन नियुक्त की गई थी। लेकिन इसमें कोई भी भारतीय नहीं थे, इसलिए इसका बहुत ज़्यादा विरोध किया गया, ठीक है। 1919 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार आया था, ठीक है, एक ऐसी एक अधिनियम था मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड, तो उसमें ये बात की गई थी कि 10 साल बाद एक ऐसा आयोग नियुक्त किया जाएगा जो इस अधिनियम से हुई प्रगति की समीक्षा करेगा। मतलब जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार था उसमें कुछ चीज़ें रखी गई थी, तो उसमें कितना सुधार हुआ इस बात की समीक्षा करने के लिए साइमन कमीशन नियुक्त किया जाएगा 10 साल बाद। तो उसके 10 साल बाद ये नियुक्त भी किया गया, ठीक है, साइमन कमीशन। तो उसी को ये समीक्षा करनी थी कि भारत को संवैधानिक अधिकार देने चाहिए कि नहीं देने चाहिए, लेकिन कोई भारतीय नहीं था, इसलिए इसका विरोध हुआ और Simon commission go back, Simon commission वापस जाओ के नारों के साथ इसका विरोध किया गया। तो साइमन कमीशन के बारे में इतना ही है, ठीक है। एक नंबर में आएगा तो आप आराम से लिख सकते हैं इसके बारे में। अब हम बात कर लेते हैं बारदौली सत्याग्रह की, ठीक है। तो बारदौली सत्याग्रह हुआ था, ये एक प्रमुख किसान आंदोलन था, ठीक है, किसानों ने किया था बारदौली सत्याग्रह, जो 1928 में गुजरात में हुआ था और इसका नेतृत्व किसने किया था? तो वल्लभ भाई पटेल ने किया था, ठीक है, क्योंकि वहाँ की महिलाएं जो थीं उन्होंने बुलाया वल्लभ भाई पटेल को, ठीक है, कि आप साथ दीजिए मेरा, तो इन्होंने ही नेतृत्व किया था वल्लभ भाई पटेल ने बारदौली सत्याग्रह का। ये क्या था? तो एक किसान आंदोलन था जो कहाँ पे हुआ था? 1928 में गुजरात में हुआ था।
उस समय प्रांतीय सरकार ने किसानों के लगान में 30% की वृद्धि कर दी थी। पटेल ने इसका जमकर विरोध किया तथा अंत में सरकार को विवश होकर किसानों की मांगों को मानना पड़ा। इस सत्याग्रह के सफल होने के बाद वहां की महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी थी। ठीक है, तो इन्हें सरदार पहले से नहीं कहा जाता है। बारदौली सत्याग्रह जब सफल हो गया उसके बाद वहां की जो महिलाएं थी उन्होंने इन्हें सरदार की उपाधि दी थी। ठीक है, और बारदौली सत्याग्रह में हुआ क्या था कि वहां पर जो प्रांतीय सरकार थी, अंग्रेजों की जो सरकार थी, उन्होंने क्या किया था कि किसानों, जो किसान थे उन पर 30% की वृद्धि कर दी थी। ठीक है, उन पर जो लगान लिया जाता था उस पर 30% की और वृद्धि कर दी, जिसका काफ़ी वहां पर लोग विरोध कर रहे थे। लेकिन फिर उन्होंने क्या किया, वल्लभ भाई पटेल को बुलाया, उन्होंने इसका जमकर विरोध किया। बाद में सरकार मान गई और किसानों की जो मांगे थी उसे मान लिया उन्होंने। ठीक है, जब सत्याग्रह सफल हो गया तो उसके बाद इन्हें सरदार की उपाधि दे दी गई। ठीक है, तो ये बारदौली सत्याग्रह है। अब हम बात करेंगे सविनय अवज्ञा आंदोलन की। ठीक है, ये भी काफी फेमस आंदोलन था, सविनय अवज्ञा आंदोलन। सविनय अवज्ञा आंदोलन अंग्रेजों के विरुद्ध कांग्रेस द्वारा चलाए गए जन आंदोलनों में से एक था। ठीक है, तो इस आंदोलन को किसने चलाया था? कांग्रेस ने चलाया था, यानी कि गांधी जी ने ही चलाया था सविनय अवज्ञा आंदोलन। इसकी शुरुआत दांडी मार्च से हुई थी, जिसे नमक सत्याग्रह के रूप में भी जाना जाता है। यह गांधी जी के नेतृत्व में शुरू अहिंसक आंदोलन था। मतलब अहिंसा का मतलब समझ रहे हैं ना कि इसमें लड़ाई दंगा नहीं करना था। यह नमक पर ब्रिटिश के एकाधिकार के खिलाफ शुरू हुआ था। 1929 में लाहौर में कांग्रेस ने ब्रिटिश सरकार से पूर्ण स्वराज की मांग की थी। तब ब्रिटिश सरकार ने मांगे स्वीकार नहीं की। इसी कारण 12 मार्च 1930 को सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की गई थी। ठीक है, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन क्यों शुरुआत की गई थी कि 1929 में लाहौर में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ था, जिसमें इन्होंने क्या किया था, ब्रिटिश सरकार से मांग की थी पूर्ण स्वराज की कि हमें पूर्ण स्वराज चाहिए। लेकिन ब्रिटिश सरकार ने क्या किया, मांगे जितनी भी थी वो अस्वीकार करती, मतलब मानी ही नहीं। ठीक है, तो इसी कारण 12 मार्च 1930 को सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की गई थी। ठीक है, तो इसके बारे में आपको क्या लिखना है कि जो सविनय अवज्ञा आंदोलन है वो कांग्रेस द्वारा चलाया गया था अंग्रेजों के विरुद्ध। इसकी शुरुआत दांडी मार्च से की गई थी। दांडी मार्च आप सभी जानते हैं, इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। एक नमक आंदोलन था जिसमें क्या था कि पहले जो नमक थे वो भारतीय बनाते थे, ठीक है, समुद्र के किनारे, लेकिन उनसे ये अधिकार छीन लिया गया, अब अंग्रेज बनाने लग गए थे। अब जब अंग्रेज बनाने लग गए तो उस पर लगान ज़्यादा बहुत लगा दिया, ठीक है, लगान लगा दिया। और नमक एक ऐसी चीज़ है जिस पर आप रेट नहीं बढ़ा सकते। इसके रेट आप देखते होंगे कि 10 सालों में करीब 1-2 रुपये बढ़ता होगा, ज़्यादा इस पर रेट नहीं बढ़ते, क्योंकि नमक क्या है कि सभी के लिए ज़रूरी है। ठीक है, खाना बिना नमक के नहीं बना सकते। ठीक है, तो नमक बहुत ज़रूरी चीज़ थी, सभी के लिए ज़रूरी थी। तो जब अंग्रेज़ों ने इस पर एकाधिकार कर लिया तो इसका बहुत विरोध किया गया, तभी दांडी मार्च शुरू किया गया था, ताकि नमक सत्याग्रह इसीलिए चलाया गया था ताकि हम लोग नमक कानून को तोड़ सकें। ठीक है, तो इसी के साथ जो सविनय अवज्ञा आंदोलन था वो स्टार्ट हुआ था और इसका नाम ही था सविनय अवज्ञा, मतलब अवज्ञा करनी है, बात माननी नहीं है अंग्रेजों की। ठीक है, कोई भी बात है मैं नहीं माननी।
अब लास्ट में इस वीडियो में हम दांडी मार्च के बारे में भी जान लेते हैं, क्योंकि सविनय अवज्ञा आंदोलन के बारे में हमने जाना है। तो 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी ने नमक निर्माण पर ब्रिटिश एकाधिकार के खिलाफ एक अहिंसक विरोध दांडी मार्च यानी कि नमक सत्याग्रह प्रारंभ किया, जो 12 मार्च से 5 अप्रैल 1930 तक यानी कि 24 दिन तक ये चला था। यह यात्रा साबरमती आश्रम, जो कि अहमदाबाद में है साबरमती आश्रम, वहां से स्टार्ट हुई थी और राज्य के तट पर स्थित डांडी गांव तक चली थी। ठीक है, तो ये डांडी गांव था, वहां तक ये चली थी, इसलिए इसे दांडी मार्च कहते हैं। इसका एकमात्र उद्देश्य क्या था? नमक कानून को तोड़ना। ठीक है, तो दांडी मार्च का एकमात्र उद्देश्य था नमक कानून को तोड़ना। इसमें इनके साथ 79 अनुयायी थे, ठीक है, उन्यासी अनुयायी थे। और यात्रा कितनी थी? तो 241 मील की ये यात्रा थी जो 24 दिन में कवर की गई। ठीक है, तो दांडी मार्च के बारे में इतना ही है। ठीक है, स्टार्ट हुई थी 12 मार्च 1930 को। गांधी जी ने नमक निर्माण पर ब्रिटिश जो एकाधिकार था उसके खिलाफ ये अहिंसक आंदोलन चलाया था। ये 12 मार्च से स्टार्ट हुआ था, 5 अप्रैल 1930 को ये खत्म हुआ था, 24 दिन चला था। कहाँ से स्टार्ट हुई थी यात्रा? तो साबरमती आश्रम से स्टार्ट हुई थी और राज के तट पर एक स्थित था डांडी गांव, वहां तक ये चली थी, इसलिए इसे दांडी मार्च कहते हैं। और उसका एकमात्र उद्देश्य था नमक कानून को तोड़ना। ठीक है, 79 अनुयायी थे, 241 मील की यात्रा थी, 24 दिन में ये कवर हुई। तो बस इतना ही लिखना है दांडी मार्च के बारे में आपको। ठीक है, तो इसी के साथ ये वीडियो हम यहाँ पर कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग प्रथम गोलमेज सम्मेलन, द्वितीय, तृतीय, ठीक है, इनके बारे में बात करेंगे और एक और दो वीडियो और बची होंगी। ठीक है, उसके बाद आपकी हिस्ट्री जो है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.